था मनसबदारी प्रणाली किसने आरंभ की थी? तो किसने की थी? अकबर ने की थी। तो अकबर जो था इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। देखिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, पानी से लोहा तथा मैग्नीज जो होता है उसको किस प्रकार से हटाया जाता है? तो उसको हटाया जाता है दोस्तों वायु मिश्रण प्रक्रिया के द्वारा। राइट आंसर आपका ये हो जाता। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था देखिए पिट्स इंडिया एक्ट के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसे स्थापित किया गया था? तो नियंत्रण बोर्ड को जो है पिट्स इंडिया एक्ट के अंतर्गत स्थापित किया गया था। तो आगे भी दोस्तों इसी तरह के क्वेश्चन रिपीट होते हैं, तो याद रखना है, आगे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, ऊन का जो सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला देश है वो कौन सा देश है? तो वो है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया देश। तो ऑस्ट्रेलिया आपका राइट आंसर हो जाता वहाँ पर। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था, भारत के संविधान में संघीय जो शब्द है इसका प्रयोग कहाँ पर हुआ है? तो आपको दोस्तों मैं बता दूं, जो भारत का संविधान है उसमें संघीय शब्द का प्रयोग कहीं पर भी नहीं हुआ है। तो राइट आंसर जो दिया हुआ था वहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ था कहीं नहीं हुआ, तो ये आपका जो है ऑप्शन राइट था वहाँ पर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, लाल चने से जो है कौन सा एंजाइम मिलता है? तो ये क्वेश्चन दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आगे पूछे जाने की ज़्यादा चांस है। तो लाल चने का जो पाया जाता है एंजाइम पाया जाता है, इसमें पाया जाता है यूरिया एंजाइम। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया गया था? तो दो अक्टूबर को मनाया गया था। देखिए दोस्तों तीनों ही शिफ्ट में देख लिया मैंने, दिवस से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा जा रहा है। तो दिवस को आपको अच्छे से देख कर जाना है जब भी आप एग्जाम देने जाएं। कुछ टॉपिक होते हैं जहां से हर परीक्षा में आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, जैसे आपके दिवस हो गए, मेले हो गए, राजधानियां हो गई, मुद्राएं हो गई और नृत्य हो गए। तो ये क्या है इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से आपके क्वेश्चन हर परीक्षा में आपको देखने को मिल जाते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, चंगेज खान ने जलालुद्दीन का पीछा करते हुए किसके शासनकाल में भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया था? तो उस समय जो शासनकाल चल रहा था वो था दोस्तों इल्तुतमिश का शासनकाल। तो चंगेज खान ने जो है जलालुद्दीन का पीछा करते हुए जो भारत का की सीमाओं पर आक्रमण किया था वो किया था इल्तुतमिश के शासनकाल में। तो राइट आंसर आपका इल्तुतमिश जो था इस क्वेश्चन का था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, लोकपाल का विचार कहाँ से लिया गया है? तो ये लिया गया है अमेरिका के संविधान से या अमेरिका से। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, कौन सा पर्वत हिमालय यहाँ पर श्रृंखला है का अंग नहीं है? तो वहां पर बच्चों के द्वारा बताया गया है कि अरावली दिया हुआ था ऑप्शन में। तो अरावली जो पर्वत है ये दोस्तों हिमालय पर्वत श्रृंखला का एक अंग नहीं होता है, ये अलग होता है। तो अरावली जो था इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सोनू सूद ने रोजगार के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछा गया था। तो उस ऐप का जो नाम था वो था गुड वर्क एप्लीकेशन। तो राइट आंसर आपका ये था। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था, पूजा ढांडा किस खेल से संबंधित है? देखिए पूजा ढांडा का जो संबंध है, इनका संबंध है महिलाओं की फ्री स्टाइल कुश्ती से। तो राइट आंसर आपका ये हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, बंगाल विभाजन किस वर्ष हुआ था? अब दोस्तों इस क्वेश्चन को तो मुझे बताने की जरूरत है ही नहीं कि ये क्वेश्चन प्रीवियस परीक्षाओं में कितनी बार पूछा जा चुका है, सभी को पता होगा। ये क्वेश्चन दोस्तों आपको हर परीक्षा में देखने को मिल जाएगा। तो कब किया गया था बंगाल विभाजन? 19 जुलाई 1905 को। याद रखेंगे, हो सकता है आगे क्वेश्चन रिपीट हो जाए, तो याद रखना है। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था, राष्ट्रीय पुरालेख दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है राष्ट्रीय पुरालेख दिवस? 9 जून को मनाया जाता है, नेशनल आर्चिव डे।
देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था रेलवे अंतर्राष्ट्रीय संघ यानी कि इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे के अध्यक्ष कौन है? तो वो है बी के यादव जी। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था 2019-20 में विजय हजारे ट्रॉफी जो जीती थी वो किसने जीती थी? तो कर्नाटक ने जीती थी। इसके बाद दोस्तों चार खिताब हुए थे। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था मटकी नृत्य। देखा दोस्तों मैंने पहले ही बताया था कि नृत्य से आपके क्वेश्चन हर परीक्षाओं में देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में तो नहीं देखा गया, लेकिन यहाँ पर थर्ड शिफ्ट में आपका नृत्य से क्वेश्चन देखने को मिल गया। देखिए मटकी नृत्य जो है ये नृत्य संबंधित है दोस्तों एमपी यानी मध्य प्रदेश से। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था आंध्र प्रदेश पर हाई कोर्ट के मुख्य चीफ जस्टिस कौन है? तो आंध्र प्रदेश में जो हाई कोर्ट है उसके मुख्य चीफ जस्टिस जो है वो है दोस्तों अरूप कुमार गोस्वामी, और ये जो बने हैं दोस्तों ये बने हैं 6 जनवरी 2021 को। तो याद रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब की गई थी? तो 1336 ईस्वी को विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था लिट्टी चोखा जो है ये किस राज्य से संबंधित है? तो बिहार से संबंधित है, सभी को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था गारो खासी जयंतिया पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों मेघालय राज्य में। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था विश्व का जो तीसरा सबसे बड़ा पर्वत है वो कौन सा है? तो यहाँ पर तीसरे की बात चल रही है तो वो हो जाता दोस्तों आपका कंचनजंगा। तो कंचनजंगा आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता। देखिए दो क्वेश्चन पूछे गए हैं यहाँ पर, नृत्य से बुइया नृत्य ही पूछा गया था कि ये किस राज्य से संबंधित है। तो थर्ड शिफ्ट में दोस्तों दो क्वेश्चन देखने को मिले हैं, जबकि दोस्तों आपका फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में एक भी क्वेश्चन नृत्य से देखने को नहीं मिला है। तो दोस्तों आगे आपके नृत्य से क्वेश्चन पूछे जाने के ज़्यादा चांस हैं, क्योंकि यहीं से दोस्तों आपके क्वेश्चन आगे उठाने वाला है। देखिए ये किससे संबंधित हो जाता है? अरुणाचल प्रदेश से संबंधित हो जाता है बुइया नृत्य का। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो सभी को पता होगा स्टेपीज कहाँ पर पाई जाती है? कान में पाई जाती है। देखिए नेक्स्ट कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन है, चलिए इनको देख लेते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है और इसी पैटर्न पर दोस्तों आपके आगे भी क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। देखिए क्वेश्चन था सत्ताईस अनुपात एक सौ पच्चीस समान अनुपात चौंसठ, उसके बाद था अनुपात के बाद क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क के स्थान पर बताना है, तो क्वेश्चन तो दोस्तों ईजी है, देख लेते हैं एक बार। देखिए यहाँ पर सत्ताईस आया है तो क्या किया है इन्होंने दोस्तों, तीन का घन किया है, तो तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, इस तरह से यहाँ पर ट्वेंटी सेवन आ गया इनका। उसके बाद एक सौ पच्चीस है तो इसमें क्या किया, पाँच का घन किया, कितना होता है एक सौ पच्चीस हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखें तो ये चार का घन है, तो यहाँ पर तीन का घन किया, उसके बाद पाँच का घन किया, यहाँ पर चार का घन है तो उसके बाद क्या करना होगा, दो ऐड करके करना होगा, क्योंकि यहाँ पर तीन में दो ऐड किया था यानी कि पाँच का घन किया था, तो छः चार में अगर दो ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा छः, और छः का घन कितना होता है दो सौ सोलह होता है। तो दो सौ सोलह दोस्तों इस क्वेश्चन का जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाता। आगे देखते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी पूछा गया था, रीजनिंग से ही था, ए बी अनुपात एल, उसके बाद था बी सी अनुपात क्वेश्चन मार्क। तो बताना है कि क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा। तो देखिए किस तरह से हुआ है, ए का कोड कितना होता है? एक होता है, और बी का कोड कितना होता है? दो होता है। और बारह जो कोड होता है ये किसका होता है? एल का होता है। तो इसी तरह से हुआ है, स्टार्टिंग वाले जो नंबर है उनको देखकर आगे जो लिखा है, जो भी पीछे बन रहा है उसको आगे लिख दिया है, यानी कि एक और बी का कोड दो, तो ये कितना बना? बारह। बारह किसका कोड होता है? एल का, तो एल यहाँ पर इस तरह से आ गया। आगे भी इस तरह से करना होगा। देखिए बी का कोड कितना होता है? दो होता है। सी का कोड कितना होता है? तीन होता है, तो कितना जाएगा? ट्वेंटी थ्री। और ट्वेंटी थ्री किसका कोड होता है? डब्लू का होता है, तो डब्लू यहाँ पर इस तरह से आपका जो है राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन भी देखिए रीजनिंग से ही दिया हुआ था। क्वेश्चन था बी डी जी जे अनुपात ओ क्यू टी डब्ल्यू समान अनुपात ए एफ आई एम और यहाँ पर था अनुपात के बाद क्वेश्चन मार्क। तो क्वेश्चन मार्क में बताना था कि क्या आएगा, तो चलिए देखते हैं। देखिए बी से आया है आपका ओ, बी का कोड दो होता है, ओ का कोड कितना होता है? पंद्रह। तो यहाँ पर हमें एक डिफरेंस दिख रहा है, उसको बाद में देखेंगे। चलिए पहले देख लेते हैं डी से क्यू किस प्रकार आया। डी का कोड चार होता है, क्यू का कोड होता है सत्रह। तो यहाँ पर कितने का डिफरेंस? तेरह का, और यहाँ पर यहाँ पर भी तेरह का। तो आगे देखते हैं जी का कोड सात होता है और टी का कोड बीस होता है, तो यहाँ पर भी तेरह का ही है। जे का कोड दस होता है और डब्ल्यू का कोड ट्वेंटी थ्री होता है, तो यहाँ पर भी तेरह का ही अंतर दिया हुआ है। यानी कि जो स्टार्टिंग वाले हैं इन्होंने सब में क्या किया है, तेरह तेरह ऐड कर कर लिख दिया है। तो इसमें भी इस तरह से करना होगा, ए का कोड एक होता है, तेरह ऐड करेंगे चौदह यानी कि एन आ जाएगा। उसके बाद एफ का कोड छः होता है, तेरह ऐड करेंगे उन्नीस यानी कि एस आ जाएगा। आई का कोड नौ होता है, तेरह ऐड करेंगे हो जाएगा बाईस यानी कि बी आ जाएगा। और एम का कोड तेरह होता है, तेरह ही ऐड करेंगे तो ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा यानी कि जेड आ जाएगा आपका। तो देखिए राइट आंसर जो था इस क्वेश्चन का वो था आपका एन एस वी जेड। आगे देखते हैं, देखिए अगला क्वेश्चन जो पूछा गया था वो था वी डी, उसके बाद कोमा फिर एफ एच, फिर कोमा फिर जे एल, फिर कोमा फिर एन पी और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क। तो देखिए किस तरह से हुआ है ये, बी से आया है, बी का कोड दो होता है, एफ का कोड छः होता है, उसके बाद डी का कोड चार होता है, एच का कोड कितना होता है? आठ होता है। तो यानी कि इसमें भी चार ऐड किया, स्टार्टिंग में भी चार ऐड किया। आगे दोस्तों एफ का कोड छः होता है और जी का कोड कितना होता है? दस होता है, तो इसमें भी चार ऐड किया। उसके बाद एच का कोड कितना होता है? आठ होता है, एल का कोड कितना होता है? बारह, यानी कि सही में चार चार ऐड हो रहा है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, इसमें भी चार चार ऐड कर देंगे। एन का कोड चौदह होता है, चार ऐड करेंगे अठारह यानी कि आर. उसके बाद पी का कोड सोलह होता है, चार ऐड करेंगे यानी कि ट्वेंटी हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा? टी आ जाएगा। देखिए राइट आंसर जो हो जाता है इस क्वेश्चन का वो हो जाता है आर और टी। अब देखिए दोस्तों मैथ के और रीजनिंग के जो टॉपिक हैं जहां से आपकी परीक्षाओं में लगातार क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, दोनों ही शिफ्ट, तीनों ही शिफ्ट में इन्हीं टॉपिकों से आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इन टॉपिक को एक बार देख लीजिए क्योंकि इनसे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। एग्जाम से पहले अगर आप देख लेते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि इन इन टॉपिक से आपके मैथ और रीजनिंग में क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। देखिए दो क्वेश्चन आपके दिशा संबंधी देखने को मिल रहे हैं, लाभ हानि से आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, अनुपात समानुपात से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, सिंप्लीफिकेशन, जियोमेट्री, पाई ग्राफ इनसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कथन निष्कर्ष, ब्लड रिलेशन, आयु संबंधी, और दो क्वेश्चन प्रतिशत से देखने को मिले हैं। एक क्वेश्चन दोस्तों चाल समय दूरी कार्य से हंड्रेड परसेंट पूछा जा रहा है। और देखिए ये साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज, यहाँ से भी आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो ये सभी दोस्तों इंपॉर्टेंट टॉपिक है मैथ और रीजनिंग के, जहाँ से आपकी परीक्षा में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो इन सभी टॉपिक को आपको अच्छे से देख कर जाना है जब आप एग्जाम देने जाएँ। तो यही सब क्वेश्चन थे दोस्तों जो आज की इस शिफ्ट के मुझे मिल पाए थे। तो उम्मीद करूंगा दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि फ्रेंड उनकी भी थोड़ी सी हेल्प हो सके। लाइक करने से दोस्तों हमें मोटिवेशन मिलता है आपके लिए आगे इसी तरह की वीडियो बनाने का। और देखिए दोस्तों जो भी लोग चैनल पर नए आ गए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि फ्रेंड आपको न्यू वीडियो की एनालिसिस की वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। चलिए दोस्तों मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।